RAM और ROM के बारे में तो आपने सुना ही होगा। क्या आपको पता है इसे Primary Memories क्यों कहा जाता है? ऑन द अदर हैंड्स हमारे पास मास स्टोरेज डिवाइसेस होती हैं, जैसे कि डिस्क, हार्ड डिस्क हो गई, इन्हें Secondary Memory क्यों कहा जाता है? Hello viewers, welcome to Educational World. आज की वीडियो में हम RAM और ROM को Primary Memory क्यों कहा जाता है और मास स्टोरेज डिवाइसेस जैसे हार्ड डिस्क को Secondary Memory क्यों कहा जाता है, ये डिस्कस करेंगे। तो रीज़न ये है कि हमारा सीपीयू जो कि डायरेक्टली डेटा नहीं ले पाता हार्ड डिस्क से, क्योंकि इसकी स्पीड होती है स्लो, तो इसी वजह से सीपीयू फैच नहीं कर पाता डेटा। तो सीपीयू यूज़ करता है RAM या ROM को, जो कि डेटा लेती, हार्ड डिस्क से डेटा पहले लोड होती है RAM में या ROM में, और उसके बाद उसे सीपीयू प्रोसेस करता है। इसी रीज़न की वजह से RAM और ROM को Primary Memory कहा जाता है, जबकि हार्ड डिस्क को Secondary Memory कहा जाता है।